हाय स्टूडेंट, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Target Semester में। आज हम लोग बात करने वाले हैं हिस्ट्री सेकेंड सेमेस्टर के सिलेबस के बारे में। हिस्ट्री के सेकेंड सेमेस्टर का जो सिलेबस है, यानी इतिहास का जो सेकेंड सेमेस्टर सिलेबस है, उसमें कौन-कौन सी चीज़ें हमें पढ़नी है, कहाँ-कहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, इन सारे सिलेबस को हम लोग कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए देर न करते हुए हम लोग पहुँचते हैं अपने टॉपिक पे, जो कि है हमारा हिस्ट्री सिलेबस सेकेंड सेमेस्टर। ठीक है ना, सेकेंड सेमेस्टर का ये सिलेबस है। ओके, और इसमें सबसे पहला जो कोर्स कोड है वो है H I S one zero four. ठीक है ना, H I S one zero four. Course title है हिस्ट्री ऑफ मेडाइवल इंडिया। ठीक है ना, यानी कि जो मेडाइवल इंडिया है, मध्यकालीन भारत है, इसका जो है हिस्ट्री, यानी कि इसी का इतिहास हम लोग पढ़ेंगे। हिंदी में भी देख लीजिए कि पाठ्यक्रम का जो शीर्षक है मध्यकालीन भारत का इतिहास। ठीक है ना, मध्यकालीन भारत के इतिहास के बारे में हम लोगों को पढ़ना है कि कहाँ से मध्यकालीन भारत का इतिहास प्रारंभ होता है और कब तक मध्यकालीन भारत का इतिहास चलता है। ठीक है, यहाँ तक हम लोग देखेंगे। देखिए जो यूनिट टॉपिक है, जो इकाई विषय है यूनिट टॉपिक, देखिए कह रहा कि the early Turk the Khilji. ठीक है ना, यानी कि जो अर्ली तुर्क है, तुर्क कौन थे, कैसे आए, कहाँ से आए, उनका क्या कॉन्सेप्ट रहा, भारत पे कैसे उन्होंने अधिकार किया, अधिकार किया भी या नहीं किया, या फिर यहाँ से लूट करके चले गए, या फिर भारत में रहें, उस समय भारत का क्या परिदृश्य था, इन सभी के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। किसमें, यूनिट वन में। ठीक है ना, यूनिट नंबर वन जो है आपका, इसमें हम लोगों को देखना है कि जो प्रारंभिक तुर्क थे, यानी जो तुर्क थे आए और भारत पे किस प्रकार से आक्रमण किए, आक्रमण करने के पश्चात उन्होंने भारत की कौन-कौन सी जितनी भी परिस्थितियां थीं उनका कैसे अपने पक्ष में प्रयोग किया या फिर भारत के परिप्रेक्ष्य में प्रयोग किया। जाहिर सी बात है कि जब वो आक्रमण करेंगे तो अपने पक्ष में ही उसका प्रयोग करेंगे, भारत के पक्ष में तो उनका थोड़ा सा भी इंटरेस्टेड नहीं होगा कि भारत को किसी तरीके से हम लोग लाभ पहुंचाने का काम करें। ठीक है ना, तो तुर्क का आक्रमण होता है, तुर्क के आक्रमण में कौन-कौन से ऐसे प्रमुख राजा थे, नवाब थे, सुल्तान थे कि भारत पर आक्रमण किए और भारत से संपदा लेकर के गए। ठीक है ना, तो ये था आपका पहला यूनिट। पहले यूनिट में जनरली हमें तुर्कों के जो प्रारंभिक तुर्क है और खिलजी वंश तक पढ़ना है, यानी कि तुर्क से लेकर के जो है खिलजी वंश तक। ठीक है ना, ये सभी के सभी हम लोग को पढ़ना है। यानी कि जो तुर्क थे उनमें कौन-कौन से राजा थे और जो खिलजी वंश है उसमें कौन-कौन से राजा है, इनके बारे में हम लोग को पढ़ना है और उनकी कौन-कौन सी नीतियां रही हैं इनके बारे में भी हम लोग पढ़, हम लोग को पढ़ना है।
और इसके बाद हम लोग देखेंगे जो सेकेंड यूनिट है द तुगलक एंड लोधीज, ठीक है ना, यानी कि तुगलक और लोधी, ये दोनों लोग क्या कर रहे थे उस समय, इनकी क्या परिदृश्य थी, क्या इन लोगों की परिस्थितियां बनी भारत में, ये सब अपना वर्चस्व कैसे जमा पाए, तुगलक वंश की स्थापना कैसे होती है, लोधी वंश की स्थापना कैसे होती है, उस समय लोधी वंश का प्रशासन कैसा था, क्या कारण था कि वो जो है प्रशासन कर रहे थे या फिर उन्होंने आक्रमण किया तब प्रशासन किया, या फिर अपने कुछ ऐसे तरीके जैसे पहले के ज़माने में होता ये भी था कि एक राजा दूसरे राजा को बनने के लिए अगर उसका पुत्र होता था तो पिता को मार देता था और भाई होता था तो भाई को मार देता था। तो क्या ऐसी भी परिदृश्य थी, ऐसी भी परिस्थितियाँ थी क्या, ये भी हमें देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो तुगलक वंश, ठीक है, तुगलक वंश और लोधी वंश के जितने भी शासन प्रशासन क्रियाएं हैं, कौन कौन से उन्होंने कार्य किए, कौन कौन से कार्य किए जो अभी तक हमारे लिए बेनिफिशियल है या नहीं है, इसके बारे में भी हम लोग को पढ़ना है। क्योंकि हम लोग पढ़ रहे हैं भारत का इतिहास और भारत का मध्यकालीन इतिहास। किसी भी चीज़ के वर्तमान समय को देखने के लिए अगर हम उसकी परिस्थितियों का, जो ऐतिहासिक परिस्थितियां हैं उसका जब तक अध्ययन नहीं करते हैं तो जो वर्तमान समय में हमारा परिस्थितियां बन रहा है उसके बारे में हम लोग बहुत बेहतरीन तरीके से अध्ययन नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। तो ये भी कारण रहा। जैसे कि एक एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग ले सकते हैं कि अगर हम लोग भारतीय संविधान की बात करें, भारत का संविधान अगर उभर करके आया सन उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हम लोग को आज़ादी मिली, तो 1950 में जाकर के हमारा उन्नीस सौ उनचास में ही तो संविधान तैयार हो गया था, लेकिन 1950 में जाकर के लागू हुआ। तो हुआ क्या, ऐसा माना जाता है कि जो भारतीय संविधान है दो साल ग्यारह महीना और अठारह दिन ही लगे, लेकिन समझने की आवश्यकता यह है कि उसके पीछे की परिदृश्य क्या थी। सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट से ही स्टार्ट हो गया था संविधान का प्रावधान, धीरे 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 डेवलप करके और फाइनली जा करके जब इंडिया आज़ाद होता है, भारत आज़ाद होता है, तो भारत आज़ाद होने के पश्चात संविधान सभा बैठाई जाती है और जो ज़रूरी ज़रूरी प्रावधान थे उसमें ऐड किया जाता है ताकि हम अपने भारत में शासन प्रशासन की व्यवस्था को सुदृढ़ बना सके और सुचारू रूप से शासन प्रशासन की व्यवस्था को चला सकें, ठीक है ना। तो ठीक इसी प्रकार यहाँ पे कौन कौन सी परिस्थितियां थी, किस तरीके से शासन कर रहे थे, सारी चीजों को हम लोगों को पढ़ना है। उसके बाद क्या पढ़ना है भाई, Indian on the eve of Babar's invasion, ठीक है ना, यानी कि बाबर के समय, ठीक है ना, बाबर के समय कौन सी परिस्थितियां थी, बाबर आक्रमण करता है भारत पे, किसके किसके साथ उसका युद्ध होता है, उसमें भारत में कौन राजा है, ठीक है ना, कौन से प्रसिद्ध युद्ध हैं, कौन से ऐसे युद्ध थी जो जैसे मुगल सल्तनत का पूरी तरीके से वर्चस्व भारत में स्थापित कर दी। इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग को पढ़ना है। यहाँ तक कि जो मध्यकालीन भारत में कई तरह की व्यवस्थाएं हैं जो आज भी हम हम लोग यहाँ देखने को मिलती हैं, वो सारी परिदृश्य सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं जो उस समय स्थापित कर दी गई, बस उसका स्वरूप बदलता चला गया है लेकिन बेसिस वही है, ठीक है ना।
उसके बाद हम लोग देखेंगे development of the Sufism in India, यानी कि सूफी, सूफी जो संत थे उन लोगों का क्या जो है विकास रहा, कैसे विकास हुआ, कैसे नहीं हुआ, कौन कौन से कंडीशंस बने, इसके बारे में हम लोग को पढ़ना है। भक्ति मोमेंट, भक्ति मोमेंट का क्या मतलब है? देखिए भक्ति मोमेंट जो होता है, भक्ति मोमेंट में भी कई प्रकार की भक्ति थी, ठीक है ना। और ये भक्ति मोमेंट जो आया, भक्ति आंदोलन जो आया, किस तरीके से आया, क्यों आया, इसके आने का क्या कारण रहा, इसके आने का क्या उद्देश्य रहा, इसके बारे में भी हम लोग को समझना है, ठीक है ना। उसके बाद हम लोग देखेंगे रीस्ट्रेंथिंग इन नॉर्थ इंडिया, ठीक है ना। उसका फिर एक तरीके से हम लोग कह सकते हैं कि सुदृढ़, सुदृढ़करण, ठीक है ना। सुदृढ़करण मतलब मजबूत होना, मजबूत कैसे हुआ इसके बारे में भी हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है ना। भारत में पुनः सूफीवाद का स्थापना, सूफीवाद का विकास, भक्ति आंदोलन और उत्तर भारत में पुनः सुदृढ़ीकरण, यानी कि कैसे उसको सुदृढ़ीकरण हम लोग किए हैं। सुदृढ़ीकरण का जनरली मतलब होता है मजबूत किया जाना, ठीक है ना। तो कैसे मजबूत किया गया, ठीक है ना, इसके बारे में भी हम लोग को चर्चा करनी है, ठीक है। अब यहाँ पे समझिए, ये तो हो गया, ये आपका क्या था, ये 104 का था, ठीक है ना, यानी कि कोर्स कोड 104 हम लोग देख लिए। इसमें सबसे पहले हम लोग को देखना है तुर्क और उसके बाद खिलजी वंश, यानी तुर्क की स्थापना कैसे हुई, जो अर्ली तुर्क थे कैसे स्थापना आकर के किए, कौन कौन से राजा थे आक्रमण किए भारत में। और उसके बाद हम लोग को देखना है तुगलक वंश और लोधी वंश। उसके बाद Indian on the even Babur, Babur का जो है समय देखना है हम लोग को। फिर development of Sufism in India, मतलब इंडिया में सूफिज्म की स्थापना कैसे होती है, भक्ति मूवमेंट हम लोगों को देखना है, और रीस्ट्रेंथिंग नॉर्थ इंडिया, ठीक है ना, नॉर्थ इंडिया यानी उत्तर भारत में कैसे इसका सुदृढ़ीकरण हुआ है, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूं कि ये आपका पूरी तरीके से क्लियर हो गया होगा कि हम लोग को 104 में पढ़ना क्या क्या है, ठीक है ना। अब हम लोग बात करेंगे 105 की, ठीक है ना। देखिए 105 है, इसका टाइटल देख लीजिए, हिस्ट्री ऑफ मिडाइवल इंडिया, ठीक है ना, ये भी मिडाइवल इंडिया है, <clears throat> मध्यकालीन भारत का इतिहास ये भी है, ठीक है। लेकिन इसमें हम लोग को क्या क्या पढ़ना है, इसमें हम लोग को पढ़ना है अकबर टू शाहजहां, ठीक है ना। अकबर से शाहजहां तक के जितने भी व्यवस्थाएं हैं, जैसे मनसबदारी, relation with Rajput and Maharana Pratap और रिलीजन्स पॉलिसी, ठीक है ना। उस समय <clears throat> सॉरी उस समय जो मनसबदारी प्रथा थी ये क्या थी, मनसबदारी प्रथा के अंतर्गत कौन कौन सी चीजें आती थी, उस समय जो कृषि व्यवस्था थी वो कैसी थी, जो सैनिक व्यवस्था थी वो कैसी थी, उस समय जमींदारों का क्या स्थिति था, उस समय सारी परिदृश्य, यहाँ तक कि जो मुगल अंपायर हैं, मुगल अंपायर का मतलब जो अकबर और शाहजहां जो सम्राट हैं, तो अकबर के समय में इन सबों के साथ राजपूत के साथ कैसा इनका रिलेशन हुआ करता था और महाराणा प्रताप के साथ क्या रिलेशन हुआ करता था। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि महाराणा प्रताप के साथ एक प्रसिद्ध युद्ध हुआ था, हल्दी घाटी का युद्ध जो अकबर के साथ, तो कहीं ना कहीं महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में युद्ध की परिस्थिति हमेशा बनी रही, ठीक है ना। लेकिन वहीं अदर राजपूत की बात अगर अदर राजपूत की बात हम लोग करें तो यहाँ पे रोटी बेटी का जो संबंध बताया जाता है तो उस उस संबंध को भी हमें देखने को मिला था, ठीक है ना। तो ये भी यहाँ पे परिदृश्य की एक जो है हिंदू जो राजा हैं इनके साथ पूरी तरीके से युद्ध देखने को मिलता है। वहीं एक और हिंदू राजा हैं जो कि राजपूत हैं, उन लोगों के साथ रोटी बेटी का संबंध हमें देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो कौन कौन सी उसमें परिस्थितियां विद्यमान थी कि उन सबों के साथ रोटी बेटी का जो है संबंध स्थापित हो गया, लेकिन महाराणा प्रताप के साथ क्यों ऐसा हुआ कि बार बार युद्ध को ही जो है चुनौती देते रहे महाराणा प्रताप और अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में जो है बार बार युद्ध की परिस्थिति क्यों बनी रही, ठीक है ना। इसके बारे में भी हम लोग को समझना है। पॉलिसी जो धार्मिक रिलीज धार्मिक जो पॉलिसी है, ठीक है ना, यानी कि धर्म को लेकर के मुगल अंपायर के क्या क्या जो है आ, सोच रहे हैं, धर्म को किस दृष्टि से देखते हैं, क्या वो जबरन अपने जो इस्लाम धर्म है वो सबके ऊपर थोपना चाहते हैं कि नहीं थोपना चाहते हैं, अगर नहीं थोपना चाहते तो धर्म के प्रति उनकी क्या रवैया रही है, इसके बारे में भी हम लोग को पढ़ना है, ठीक है ना। उसके बाद हम लोग देखेंगे औरंगजेब। औरंगजेब के बारे में हम लोग को पढ़ना है, यानी कि अकबर और शाहजहां के बाद हमें क्या पढ़ना है, औरंगजेब को पढ़ना है। औरंगजेब में हम लोग देखेंगे Rajput religion and Deccan policy, ठीक है ना। औरंगजेब को, औरंगजेब जो था इसका राजपूत के प्रति क्या रवैया था, राजपूत के प्रति उसकी क्या पॉलिसी थी, क्या उनको दबाना चाहता था या फिर उनसे बेहतरीन संबंध स्थापित करना था, क्या उसकी रवैया थी, इसके बारे में हम लोग को पढ़ना है। रिलीजन्स को लेकर के यानी कि जो धार्मिक कट्टरता थी क्या उसके अंदर विद्यमान थी या फिर धर्म को लेकर के उसकी सहानुभूति कुछ अलग ही थी, क्या वो ऐसा राजा था या फिर क्या ऐसा सम्राट था कि जो है दूसरों को लेकर के धार्मिक रूप से कि आप अपने धर्म को मानिए या ना मानिए उससे मतलब नहीं है, एक तरीके से कह सकते हैं सहिष्णुता, या फिर हम लोग कह सकते हैं कि उदारवाद, क्या वो धर्म को लेकर के उदारवाद था या फिर धर्म को लेकर के वो कट्टर था, इसके बारे में भी हम लोग को पढ़ना है, ठीक है ना। वहीं दक्कन पॉलिसी के बारे में भी हम लोग को पढ़ना है जो कि औरंगजेब से रिलेटेड है। Decline and disintegrations of Mughal, ठीक है ना, कैसे ये डिक्लाइन हुए, ठीक है ना। डिक्लाइन का मतलब कैसे इनकी जो वंश थे, जो मुगल वंश सदियों से चला आ रहा है, लगभग 200-300 वर्ष लगभग ये शासन किया, वो कैसे डिक्लाइन हो गया, ठीक है ना, क्या परिस्थितियां बनी, कौन से ऐसे सिचुएशंस हुए कि मुगल वंश का धीरे धीरे अस्तित्व ही समाप्त होने लगा, इसके बारे में भी हम लोग को पढ़नी, ठीक है ना। Rise the Maratha under Shivaji, ठीक है ना। और मुगल का जब धीरे धीरे एक तरीके से <coughs> सॉरी मुगल जब धीरे धीरे डिक्लाइन होने लगे, उनकी परिस्थितियां जब धीरे धीरे डल होने लगी, तो कौन लोग उभर करके आए, तो मराठा लोग उस समय उभर के आए। किसके नेतृत्व में? शिवाजी के नेतृत्व में मराठा लोग उभर करके आते हैं, ठीक है ना। एक बार फिर से हिंदू का वर्चस्व बनने लगता है भारत में, ठीक है ना।
उसके बाद जो शिवाजी थे उनका एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, ठीक है ना, यानी प्रशासनिक व्यवस्था थी, कौन कौन से ऐसे व्यवस्थाएं किए थे, जैसे उस समय मंत्री कौन हुआ करता था और मंत्री से लेकर के जितनी भी सारी चीज़ें व्यवस्थाएं बनाए थे प्रशासन करने के लिए, अपने राज्य को चलाने के लिए, तो वो उसके बारे में भी हम लोग को पढ़ना है। और इसे भी पढ़ना है कि क्या जो शिवाजी थे उनका दूसरे राज्यों के प्रति क्या क्या रवैया था, उदारवादी नीति थी या फिर एक तरीके से कट्टरपंथी, या फिर हम लोग ये कहें कि युद्ध करके जीत लेना, मिला लेना, क्या इस तरीके का भी रवैया था, इसके बारे में भी हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है ना। इन सारे परिदृश्य को हम लोगों को पढ़ना है शिवाजी के बारे में। रेवेन्यू सिस्टम क्या था? रेवेन्यू सिस्टम तो मराठा लोगों का बहुत खतरनाक है, जब हम लोग पढ़ेंगे तो हम लोग को समझ में आ जाएगा, बहुत खतरनाक ही रेवेन्यू सिस्टम था, ठीक है ना। कॉन्सेप्ट ऑफ हिंदू पद्म पदपन सही एंड लेटर मुगल, ठीक है ना, पद पदशाही है, सॉरी पद पदशाही और लेटर मुगल। जो लेटर मुगल है, लेटर मुगल के बाद की जो बात होती है, यानी कि लेटर मुगल जो मुगल काल था उसके बाद की बात, जब वो धीरे धीरे डिक्लाइन होने लगा, खत्म होने लगा, उसके बाद जो है मराठा उभर करके आए, तो उसके बारे में भी हम लोगों को जानना है, पढ़ना है, समझना है, ठीक है ना। उसके बाद देखते हैं हम लोग development of architectures and painting Mughal period, ठीक है ना, यानी कि जो आर्ट आर्किटेक्चर था और जो पेंटिंग था मुगल काल में किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ, कैसे कैसे डेवलपमेंट हुआ, यानी कि जो अकबर थे उस समय क्या पेंटिंग का हालचाल था, और सब जब लास्ट में हम लोग जाते हैं औरंगजेब के समय में देखते हैं तो उस समय क्या हाल था। मतलब मुगल काल में जैसे हो गया औरंगजेब हो गया, शाहजहां हो गया और उसके बाद अकबर हो गए, इन लोगों को मिला करके जितने राजा थे तो क्या जो आर्किटेक्चर था जिसे हम लोग वास्तुकला वास्तुकला भी कहते हैं, और जो पेंटिंग, ठीक है ना, इनमें क्या डेवलपमेंट हुआ, उस समय क्या परिस्थितियां थी, धीरे धीरे कैसे बदलाव हुआ और कैसे फाइनली, चूंकि हम लोग ये भी जानते हैं कि शाहजहां के काल में जो है ताजमहल का भी निर्माण हुआ था, ठीक है ना, तो इसके बारे में हम लोग को पढ़ना है कि उस समय जो सांस्कृतिक विविधता थी वो कैसे कैसे डेवलपमेंट हो गई, ठीक है ना, इसके बारे में भी हम लोग को समझना है। एक बार हिंदी में देख लेते हैं। अकबर से शाहजहां, मनसबदारी और राजपूत महाराणा प्रताप के साथ संबंध और धार्मिक नीति क्या थी अकबर की, शाहजहां की या फिर अदर मुगल सम्राट की, ठीक है ना। औरंगजेब, राजपूत धार्मिक और दक्कन नीति, मुगलों का पतन और विघटन, ठीक है ना। जब मुगल का धीरे धीरे विघटन हो जा रहा है तो उसके क्या कारण रहे कि मुगल का विघटन हुआ, इसके बारे में भी हम लोग को समझना है, ठीक है ना। शिवाजी के अधीन मराठों का उदय, प्रशासन, राजस्व प्रणाली जो रेवेन्यू सिस्टम है, हिंदू पद पादशाही की अवधारणा और बाद में मुगल, ठीक है ना। यानी कि लेटर मुगल, लेटर मुगल का मतलब क्या, जब ये ये मराठा का धीरे धीरे उदय होने लगता है उस समय मुगल का डिक्लाइन हो रहा था, एक तरीके से पतन हो रहा था, विघटन हो रहा था। कौन सी परिस्थितियां थी कि मुगल को आ, मुगल के जो मुगल वंश है उनकी शासन व्यवस्था का धीरे धीरे पतन होता जा रहा है और यहाँ पे मराठा का जो है धीरे धीरे उदय होता जा रहा है, ठीक है ना। इन परिस्थितियों के बारे में हम लोग को अध्ययन करना है, ठीक है ना। मुगल काल में वास्तुकला एवं चित्रकला के जो विकास हो रहा है इसके बारे में भी हम लोग को पढ़ना है, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूँ कि आपका सिलेबस ये क्लियर हो चुका है और सारे परिदृश्यों को हम हम लोग पढ़ेंगे। जो भी आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक नीतियाँ थीं इन सभी के बारे में उसको भी हम लोग को जानना है। क्यों एक दूसरे के प्रति इतने कट्टर थे या फिर कौन एक दूसरे के प्रति इतना लॉयल था, इसके बारे में हम लोग को पढ़ना है। तो आपका सिलेबस यहाँ पे कंफर्म हो जाता है, क्लियर हो जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सिलेबस के साथ। यह आपका हिस्ट्री का सिलेबस रहा, इसके बाद पॉलिटी और फिर ज्योग्राफी का सिलेबस भी हम लोग को डिस्कस करनी है। बाय।